बिहार पुलिस के फिजिकल के तैयारी से संबंधित जितना भी आपका डाउट्स है, बार बार मैसेज आ रहा था, कमेंट्स आ रहा था कि सर फिजिकल के बारे में कुछ बताइए। अधिकतर लोग जो फिजिकल का तैयारी करने वाले हैं, बिहार पुलिस के एग्जाम दिए हैं, वो ये सोच रहे हैं कि कट ऑफ कितना जाएगा, नहीं जाएगा, क्या जाएगा। मैक्सिमम लोग जो है ग्राउंड पर नहीं पहुंच रहे हैं कट ऑफ को लेकर। लेकिन हम आज लिख कर देते हैं, अगर बिहार पुलिस के रिजल्ट आने के बाद जो लड़का आज तक ग्राउंड में नहीं गया है उसका जीवन में कभी फिजिकल से मेरिट नहीं बनेगा, क्योंकि बिहार पुलिस में फिजिकल से ही मेरिट बनता है। और फिजिकल से आपको मेरिट बनाने के लिए मिनिमम तीन महीना आपको ग्राउंड पर रहना पड़ेगा, सुबह दो से तीन घंटा देना पड़ेगा। और बिहार पुलिस में फिजिकल आपका जो है बहुत टफ होता है, समझिए ये जनरल नहीं है कि जाकर क्वालिफाई कर जाना है। जब आप गर्दनी बाग ग्राउंड पर जाइएगा तो सोचिएगा कि मेरा सिंपल ग्राउंड है, वैसा नहीं मिलेगा। वहाँ पर हम दो बार के बिहार पुलिस के क्वालिफाइड स्टूडेंट भी रह चुके हैं। आपके सामने स्क्रीन पर मेरा फिजिकल का एडमिट कार्ड भी दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर लोग नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन जब वीडियो देखिएगा तो वहाँ पर एडमिट कार्ड आपको दिखाई देगा। और वहाँ जब जाइएगा ट्रैक पर, तो यहाँ है कि उभर खाबर है तो हम लोग मिट्टी से बराबर कर लेते हैं अपने सहूलियत के लिए, लेकिन वहाँ पर बालू से बराबर किया जाता है। जब बालू पर आप जाइएगा तो आपका पैर थोड़ा आगे पीछे होने लगता है, और एक बार पैर स्लिप का अर्थ हो गया कि आपका 10 से 15 सेकेंड वहाँ पर खत्म होने वाला है। इसलिए आज हम पहुंचे हैं सिवान के, क्या बोलिए, सारण कमिश्नरी के सबसे बड़ा फिजिकल एकेडमी। एक बार आप कैमरा को घुमा दीजिए, आपके सामने दरोगा प्रसाद राय डिग्री महाविद्यालय दिखाई दे रहा है। इस ग्राउंड पर जब आइएगा तो पैथर फिजिकल एकेडमी एक है, सर मेरे साथ हैं। आप यहाँ पर आकर मेरा नाम रख दीजिएगा, आपको हर तरह से मदद मिलेगा। और बिहार पुलिस में अगर आप एक साल से मेहनत किए हैं तो आपको हर हाल में फिजिकल का भी तैयारी करना चाहिए। कट ऑफ से संबंधित बच्चे से पूछ ही कर आपको बताएंगे कि कितने नंबर वाले ग्राउंड पर है, लेकिन अभी हम सर से जानेंगे कि बिहार पुलिस के फिजिकल के तैयारी कैसे कराते हैं, इनके इंस्टीट्यूट से किस तरह से रिजल्ट होता है। कुछ सर बोलिए आप।
जय हिंद भाइयों। <clears throat> जितने लोगों ने अभी तक एग्जाम दिया है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि फिजिकल में तो पहले आप लग जाइए सर, जैसे आप लोगों को बताएंगे जी, जी, जो अभी तक एग्जाम दे घर पे बैठे हैं और वो ग्राउंड में नहीं आ रहा तो उन लोगों का रिजल्ट बनना मुश्किल है। क्योंकि बिहार पुलिस का जैसे ही फिजिकल होता है हम लोग जानते हैं, सर जैसे बोले कि हम ग्राउंड में गए हुए हैं, गर्दनी बाग के दो बार निकाले हुए हैं, तो इनका एक्सपीरियंस है, ये जानते हैं। हम लोग एक्सपीरियंस है कि फिजिकल कैसे करवाना है, आप लोग कैसे निकाल लेंगे। हम यही बोलेंगे जैसे आप लोग सर बता रहे हैं हमेशा, और हम फिजिकल करवा रहे हैं, तो आप लोग एग्जाम देके घर नहीं बैठिए, आप लोग आइए फिजिकल में लगिए और अपना पूरा जितना भी दम लगाना है लगाइए। क्योंकि इसमें कट ऑफ जो है सर बता देंगे आप लोग, कट ऑफ कट ऑफ बहुत मिनिमम जाने वाला है, क्योंकि जो भी ये सुनने में आ रहा है धांधली हुआ नहीं है, सब बच्चे सेफ हैं। जो लोग हमारे पास तैयारी करने आए हैं, बहुत सारे बच्चे हैं, वो लोग तैयारी में लग गए हैं, वो बोल रहे हैं सर मेरा रिजल्ट हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन फिजिकल अभी उन लोग का डाउन चल रहा है। लेकिन हम प्रयास कर रहे हैं उन लोग का जल्द से जल्द फिजिकल अच्छा हो जाए और वो लोग कट ऑफ निकाले, रिजल्ट दे गर्दनी बाग में जाके।
बस यही बोलेंगे, बाकी जो है सर आप लोग को डिटेल बता देंगे।
एक क्वेश्चन आपसे ये है कि जो अभी नया लड़का है, मैक्सिमम लड़का बिहार पुलिस का रिजल्ट होगा वो ग्राउंड में नहीं पहुंचा है, और जो शुरू से ग्राउंड में रहा है उसका रिजल्ट नहीं होता है।
जी सर। जी जी हाँ। हाँ।
दो कारण होता है, जो शुरू से अगर ग्राउंडे पर केवल रह गया, पढ़ाई नहीं किया, उसका बिहार पुलिस में रिजल्ट नहीं होता है, और जो पढ़ाई करता है उसका रिजल्ट होता है तो फिर मेरिट नहीं बनता है।
जी जी।
पहले क्या होता था कि सेटिंग वाले लड़का रहता था दिन रात ग्राउंड पर और वहाँ पचास हजार देकर आंसर की से अपना काम कर लेता था। लेकिन इस बार अलग अलग शिफ्ट में एग्जाम, अलग अलग जिला का अलग अलग पेपर बना है, परसेंटाइल मेथड से आपका रिजल्ट तैयार होने वाला है। कट ऑफ तो एकदम नॉर्मल रहने वाला है। लेकिन सर से ये जानिए कि जो छात्र नए हैं, शुरू से मतलब तैयारी करने वाले हैं, उनको कैसे तैयारी करना चाहिए। सबसे पहला स्टेप है रनिंग का। रनिंग के बारे में कुछ बताइए। जो नए बच्चे हैं, जैसे पटना में रह रहे हैं लॉज में, आज तक उसको सूर्य का प्रकाश भी दिखाई नहीं दिया है, अगर वो फिजिकल का तैयारी करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे?
जी जी। देखिए, हम लोग भी फिजिकल का तैयारी पहले नहीं करते थे, मतलब बाई the way Patna जब पढ़ते थे हम लोग, सर बोले जैसे कि सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता है, तो जो बच्चे दो ढाई बजे तक सुबह तक पढ़ेंगे वो तो सुबह उन लोग का उठना मुश्किल है। हम लोग भी ऐसे पहले करते थे, हम लोग जब खान सर के पास जो भी क्लास करते थे पटना में, तो यही था कि सूर्य का प्रकाश मिलना मुश्किल था। साल साल दो दो साल तक हम लोग का सूर्य प्रकाश कब हो रहा है, कब दिन हो रहा है, बारह एक बजे सुबह हमें दिन में उठेंगे हम लोग। तो सर वैसे ही देखिए, फिजिकल करना, अगर डिफेंस का आप तैयारी कर रहे हैं तो अपना पहले शेड्यूल बनाइए। खान सर भी कई बार ये सब बात समझाए, हम भी कई बार ऐसा वीडियो डाले हैं कि आप लोग समय से पढ़िए, समय से उठिए, समय से खाइए। ये आप लोग अगर आप शेड्यूल नहीं बना रहे हैं तो फिजिकल आप लोग कभी भी पास नहीं करेंगे। सर ये भी बात बताएं कि दौड़ने वाले लड़कों का रिजल्ट नहीं बनता है, जो नहीं दौड़ता है पढ़ता है उसका रिजल्ट बन जाता है, उस लोगों का फिजिकल नहीं निकलता। बात सही है। आप लोग देखिए समय से जब फिजिकल का तैयारी कर रहे हैं, डिफेंस का तैयारी में आ गए हैं, तो दोनों लेकर चलना है, दोनों को थोड़ा इक्वल करके चलना है। हो सकता है कि यह आपका फिजिकल में टाइम है तो स्टडी पे ध्यान दीजिए, धीरे धीरे चलिए, उसके बाद फिजिकल में लगिए, क्योंकि ज़्यादा फिजिकल करने वालों का थोड़ा दिमाग शांत हो जाता है, क्योंकि थकान होता है। जैसे हम लोग का खुद थकान होता है, हम लोग पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, बहुत कम पढ़ पाते हैं। लाइब्रेरी में जाएंगे तो सो जाएंगे, पढ़ेंगे तो थोड़ा ध्यान इधर उधर जाता है। तो फिजिकल ऐसा चीज़ है कि ध्यान थोड़ा इधर उधर जाता है, जो भी फिजिकल करते हो हम जानते हैं। इसलिए बोले फिजिकल भी करिए, जिनका रिजल्ट बनने वाला है वो लोग थोड़ा और अब मेहनत शुरू कर दीजिए। हम जानते हैं फिजिकल वाले लोगों का थोड़ा मेंटलिटी ऐसा हो जाता है, लेकिन हम बोलेंगे आप लोग फिजिकल से स्ट्रांग बनिए तो पढ़ाई में भी स्ट्रांग बनिए। बाकी जो सर डिटेल बताएंगे आप लोग उस पर फोकस कीजिए।
चलिए अब देखिए, हम कुछ आपको फिजिकल का बिहार पुलिस का टिप्स दे रहे हैं। जब तक आपका बिहार पुलिस का रिजल्ट नहीं आ रहा है तब तक मिनिमम आप तीन से चार किलोमीटर स्लो रनिंग करते रहिए और अपना पैर को खोल के रखिए। जैसे ही रिजल्ट आता है आपका पीडीएफ में रोल नंबर मैच कर जाता है। सप्ताह में दो से तीन दिन आप अपना टेस्ट देना चालू कर दीजिए, क्योंकि अगर अभी से ही अगर आप लग गए कि सोलह से अगर फर्स्ट दिन जाकर आप ग्राउंड में टाइम देखकर अगर सोलह सौ मीटर दौड़ गए, उसके बाद सेकंड दिन नहीं जाइएगा, फिर तीसरा चौथा दिन जाना छोड़ दीजिएगा।
जरूर
एक महीना बिना टाइम देखे तीन से चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर बिहार पुलिस के लिए लॉन्ग रनिंग आपको करते रहना है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप सिवान के जो बताए हैं दरोगा प्रसाद राय डिग्री कॉलेज में जो ग्राउंड है यहाँ पर आइएगा, सर से मिलिएगा। जितने साथी बिहार के सभी लोग तो नहीं पहुंच सकते हैं, लगभग मेरे चैनल से बिहार के सभी लोग देख रहे हैं, लेकिन छपरा सिवान गोपालगंज के जो भी होंगे मॉर्निंग में आइएगा, एक बार सर से मिलिएगा। डॉक्यूमेंट से संबंधित जो भी प्रॉब्लम होगा, हो सकता है हर संडे नहीं बोल सकते हैं, लेकिन मंथ में एक से दो बार सुबह में आप लोग से जरूर इस ग्राउंड पर आकर मिलते रहेंगे। कोई कागज से संबंधित प्रॉब्लम है, पढ़ाई से संबंधित प्रॉब्लम है और फिजिकल से संबंधित प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम होगा हम आपको एकदम सोल्व करेंगे और कुछ लड़कों से मिलाएंगे कि कट ऑफ कितना जा सकता है, कितने नंबर वाले अभी ग्राउंड पर पहुंचे हैं। ठीक, उसके बाद हो सकता है अगले वीडियो में जब आएंगे दूसरे दिन, उसके बाद डाइट प्लान बता देंगे, हर चीज आपको इस पर बताते रहेंगे। सर के साथ आप जुड़िए, एकदम पढ़ना भी है दौड़ना भी है, दोनों काम करना है, एक काम करने से नहीं होगा। अगर साथ में अगर बिहार पुलिस के आंसर की जारी होने से संबंधित, ओएमआर सीट जारी होने से संबंधित, स्कोर कार्ड जारी होने से संबंधित और कट ऑफ जारी होने से संबंधित, बिहार पुलिस ये चार चीज जारी आपका नहीं करता है। अगर इससे संबंधित कोई भी ट्विटर प्रोटेस्ट हो तो हर हाल में आप ट्विटर चलाना सीखिए और अपने हक की लड़ाई भी लड़ना है, लड़ाई भी करना है, पढ़ाई भी करना है और दौड़ना भी है, तीनों काम जारी रखिए, तभी आपको सफलता मिलेगी। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताते हैं बिहार पुलिस का कट ऑफ कितना जा सकता है।